Hello guys, welcome back to my channel Smartiee Zone. So guys, SSC CGL का फाइनल नोटिफिकेशन आ चुका है। इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर मेंशन है। इसकी कंप्लीट सिलेबस की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप कंप्लीट सिलेबस देख सकते हो। टॉपिक वाइज क्या यहाँ पर सिलेबस रहेगा। यहाँ पर हम देखें तो जो आपका डेट है तेईस तारीख से स्टार्ट होगा, यानी कि आज से स्टार्ट होगा फॉर्म फिलअप और तेईस जनवरी तक चलेगा। एक महीने का टाइम आपको मिल जाएगा। और जो यहाँ पर लास्ट पेमेंट का डेट आप देख सकते हो सत्ताईस जनवरी दिया गया है दो हज़ार बाईस का, ठीक है। ये आपका यहाँ पर लास्ट डेट है अपना चालान जमा करने का। अगर हम बात करें आगे तो आगे आप देख सकते हो जो इसकी एग्जाम है टीयर वन की वो अप्रैल में होगा। अप्रैल 2022 मेंशन है, कोई भी डेट अभी मेंशन नहीं करा गया है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपका एज लिमिट मेंशन करा गया है, जैसे कि आप देख सकते हो पोस्ट वाइज यहाँ पर एज लिमिट है, ठीक है। जो आपका असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का एज लिमिट है वो यहाँ पर अठारह से तीस साल है, देख सकते हो दोनों ही डिपार्टमेंट में यहाँ पर अठारह से तीस साल रखा गया है। जो आपका असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का यहाँ पर पोस्ट है उसकी जो एज लिमिट रखी गई है वो आप देख सकते हो यहाँ पर। जो आपका सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विस है उस डिपार्टमेंट में बीस से तीस साल है और जो आईबी डिपार्टमेंट है उसमें आपका अठारह से तीस साल है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में थोड़ा यहाँ पर चेंज है, फिर यहाँ पर भी बीस से दस साल तीस साल है। बाकी जो आप देख सकते हो यहाँ पर रेलवे में जो है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में यहाँ पर भी आपका जो एज लिमिट है वो बीस से तीस साल ही है, ठीक है। डिपार्टमेंट अगर आप बात करें आगे तो आप देख सकते हो ए एफ एच क्यू की जो एज लिमिट है वो भी यहाँ पर बीस से तीस साल रखी गई है। और फिर जो आपका यहाँ पर ministry of electronic and information technology की जो यहाँ पर डिपार्टमेंट है उसमें जो आपका असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पोस्ट है उसके लिए एज लिमिट यहाँ पर अठारह से तीस साल रखी गई है, ठीक है। असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसकी भी यहाँ पर एज लिमिट जो है वो बीस से तीस साल रखी गई है। और उसके बाद जो आपका यहाँ पर अदर मिनिस्ट्रीज़ में जो यहाँ पर पोस्ट आता है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का, उसमें जो एज लिमिट है वो यहाँ पर अठारह से तीस साल है, ठीक है। इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की जो यहाँ पर एज लिमिट है वो भी अठारह से तीस साल है, देख सकते हो यहाँ पर। और जो इंस्पेक्टर की जितनी भी पोस्ट है सबकी एज लिमिट हम देखें तो अठारह से तीस साल यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। इन्फोर्स इन्फोर्समेंट ऑफिसर की जो है असिस्टेंट का उसका जो एज लिमिट है वो भी आपका यहाँ पर अठारह से तीस साल रखी गई है। बाकी आप सभी पोस्ट की एज लिमिट देख सकते हो, लगभग यहाँ पर अठारह से तीस साल और अठारह से बत्तीस साल के बीच यहाँ पर आपका ओवरऑल एज लिमिट का रेंज रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर एज लिमिट पोस्ट वाइज देख सकते हो, जिस भी पोस्ट में आप फिल करना चाहते हो यहाँ पर एज लिमिट देखकर फॉर्म फिल करना, ठीक है। आगे हम चलें तो आगे वैकेंसी के बारे में अभी कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है कि क्या यहाँ पर वैकेंसी आए, कितना नंबर ऑफ वैकेंसी है, कुछ भी नहीं बताया गया है। और बाकी क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर हम देखेंगे। यहाँ पर आप एज लिमिट देख सकते हो, जो आपका यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए जो अठारह से सत्ताईस साल है उस ग्रुप में आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दो एक उन्नीस सौ पंचानवे का पहले का नहीं होना चाहिए और आपका एक एक दो हज़ार चार के बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये आपका यहाँ पर एज लिमिट रखा गया अठारह से तीस साल के लिए डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। जो यहाँ पर बीस से तीस साल है उनके लिए क्या रखा गया है तो वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर दो एक उन्नीस सौ बिरानवे के पहले का नहीं होना चाहिए और एक एक दो हज़ार दो का बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर आपका जो अठारह से तीस साल है उसकी भी एज लिमिट देख लो, जो आपका एज लिमिट है वो दो एक उन्नीस सौ बिरानवे के पहले का नहीं होना चाहिए और एक एक दो हज़ार चार के बाद नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप देखो अठारह से जो बत्तीस साल है उसकी एज लिमिट भी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ क्या होगी वो भी देख लो, दो एक उन्नीस सौ नब्बे की पहले की आपकी डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए और ना ही आपका एक एक दो हज़ार चार के बाद का डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर एज लिमिट दिया गया। एससी को यहाँ पर, एसटी को फाइव ईयर रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी को यहाँ पर थ्री ईयर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आप जो जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो वहाँ पर देख लेना। आगे हम चले तो आगे आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन मेंशन है। तो गाइस जितने भी पोस्ट है उसके लिए यहाँ पर डिग्री इंपॉर्टेंट है। जिन्होंने भी बैचलर्स डिग्री करा है वो बिल्कुल यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। और जो आपका असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए है वो आप देख सकते हो यहाँ पर अगर आपने डिग्री कर रखा है, यानी कि अगर आपने यहाँ पर ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पर डिज़ायरेबल कुछ यहाँ पर क्वालिफिकेशन दिया गया, अगर आपके पास है तो फिर भी आप फॉर्म भर सकते हो, नहीं भी है फिर भी आप भर सकते हो, ठीक है। ये डिज़ायरेबल है। हम बात करें जे एस ओ की जो पोस्ट है उसके लिए क्या यहाँ पर क्वालिफिकेशन है, तो बैचलर्स डिग्री आपका होना चाहिए और एटलीस्ट आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में, ठीक है। देख सकते हो ये यहाँ पर नेसेसरी है, ओके। या और मैं बात करें क्या दिया गया है तो डिग्री में आपके पास स्टैटिस्टिक्स जो है सब्जेक्ट वो यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम चले तो जो आपका स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर जो आपका ग्रेड टू है उसकी जो पोस्ट है उसके लिए यहाँ पर डिग्री आपके लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इसमें स्टैटिस्टिक आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे, ठीक है। ये आपका यहाँ पर लिखा गया है। और ऑल्सो यहाँ पर देख सकते हो थ्री इयर्स और all six semester of graduation source course, ठीक है। यानी कि जो आपका statistics as a subject in three years होना चाहिए, ठीक है। ऑल सेमेस्टर सिक्स सिक्स सेमेस्टर में आपको ये जो सब्जेक्ट है वो होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो। Assistant in national company law का जो यहाँ पर पोस्ट आया है उसके लिए बैचलर्स डिग्री यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। डिज़ायरेबल है आपका यहाँ पर अगर डिग्री आपके पास लॉ लॉ का डिग्री है तो बिल्कुल आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ये डिज़ायरेबल है, ठीक है। अगर नहीं भी है फिर भी आप यहाँ पर फॉर्म भर पाओगे। जो आपका रिसर्च असिस्टेंट इन नेशनल में जो आपका पोस्ट आया है उसकी बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो बैचलर्स डिग्री यहाँ पर एलिजिबल है। डिज़ायरेबल में भी यहाँ पर दिया गया है, तो डिज़ायरेबल अगर आपके पास ये है तो फिर भी आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो, नहीं भी है तो भी आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। बाकी जो ऑल ओवर यहाँ पर पोस्ट है उन सभी के लिए डिग्री वाले एलिजिबल है, या उसके इक्विवेलेंट अगर आपके यहाँ पर कोई भी डिग्री है तो बिल्कुल आप यहाँ पर एलिजिबल हो। और जो आपका यहाँ पर डेट ऑफ पब्लिक आपका रिजल्ट का होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, तेईस एक दो हज़ार बाईस। यानी कि अगर आप तेईस एक दो हज़ार बाईस तक ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हो तो बिल्कुल आप यहाँ पर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि सर मैं फाइनल ईयर में हूँ तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ, तो इस डेट तक अगर आपके रिजल्ट आते हैं तो बिल्कुल आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। ठीक है, फीस आपका यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है। जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ हर एक एसएससी एग्ज़ाम का होता है। और जो आपका यहाँ पर एग्ज़ाम है वो फोर्थ ईयर में होगा और सिलेबस मैंने टॉपिक वाइज आपको ऑलरेडी बता रखा है, उस वीडियो को जाकर देखना है, टॉपिक वाइज आपको सिलेबस मिल जाएगा। यहाँ पर देख लो चार सेक्शन रहेगा, सौ नंबर सौ क्वेश्चन रहेंगे, दो सौ नंबर का एग्जाम होगा, एक घंटा आपको यहाँ पर टाइम मिलेगा। ठीक है, आप चारों सेक्शन यहाँ पर देख सकते हो। फिर आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर है, सब कुछ यहाँ पर डिटेल में मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया। सो गाइस ये आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को जैसे शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तो मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.